नमस्ते बच्चों, कक्षा नौ, विषय विज्ञान और लेसन पांचवा अपने शुरू कर रहे हैं। अपने जीवन की मौलिक इकाई। अपने जीवन की मौलिक इकाई कोशिका के बारे में अपने इसमें पढ़ेंगे। कोशिका क्या है? हमारे शरीर की संरचनात्मक व क्रियात्मक इकाई है कि सभी जीव जंतुओं, पादपों का जो शरीर है, उनकी जो आकृति है, वो किन से निर्मित होती है? कोशिकाओं से ही निर्मित होती है कि जिस प्रकार एक घर को बनाने के लिए किसकी ज़रूरत पड़ती है, ईंट की, पत्थर की ज़रूरत पड़ती है तो उस घर के लिए, उस महल के लिए वो ईंट और पत्थर क्या है, कोशिका की तरह कार्य करता है कि कोशिकाओं क्या होती है, संरचनात्मक व क्रियात्मक इकाई होती है तो वो संरचना प्रदान करती है। तो एक घर को ईंट क्या प्रदान करती है, संरचना प्रदान करती है। तो एक घर के लिए जो ईंट होती है वही क्या है, हमारे शरीर, जीव जंतुओं, पेड़ पौधों के शरीरों के लिए वही कोशिका क्या होती है, उसी तरह ही कार्य करती है। संरचनात्मक व क्रियात्मक इकाई क्या है, कोशिका है। तो देखो, देखते हैं इसके बारे में। कोरक की पतली काट के अवलोकन पर रॉबर्ट हुक ने पाया कि इनमें क्या है, अनेक छोटे छोटे प्रकोष्ठ हैं, छोटे छोटे जो खाने होते हैं वो हैं, तो जिसकी संरचना मधुमक्खी के छत्ते जैसी प्रतीत होती है। कोरक एक ऐसा पदार्थ है जो वृक्ष की शाल से प्राप्त होता है। किससे प्राप्त होता है? वृक्ष की शाल से। तो सन सोलह में हुक ने इसे स्वनिर्मित सूक्ष्मदर्शी से, मतलब खुद की बनाई, स्वनिर्मित का अर्थ क्या हो गया, जो उसने खुद बनाई थी उस सूक्ष्मदर्शी से देखा था। रॉबर्ट हुक ने इन प्रकोष्ठों को कोशिका कहा। रॉबर्ट हुक ने कोशिका की खोज की, लेकिन मृत कोशिका की। सबसे पहले उसने कोरक की पतली काट में जो खुद बनाई सूक्ष्मदर्शी उसकी सहायता से इसको देखा। तो रॉबर्ट हुक ने इन प्रकोष्ठों को क्या कहा, कोशिका कहा। सेल लैटिन शब्द है जिसका अर्थ क्या है, छोटा कमरा। सेल क्या है, कोशिका है। एक लैटिन भाषा का शब्द है और इसका अर्थ क्या होता है, छोटा कमरा। कि जिस प्रकार किसी कमरे को, किसी घर को बनाने के लिए ईंटों की आवश्यकता पड़ती है, सबसे छोटी ईंटें, ईंट से ईंट मिलती जाती है और एक घर बन जाता है, एक कमरा बन जाता है, उसी प्रकार कोशिकाओं से मिलकर हमारे शरीर का निर्माण होता है। तो रॉबर्ट हुक ने सोलह सौ पैंसठ में कोशिका की खोज की, लेकिन मृत कोशिकाओं की। उसने कौन सी कोशिकाओं की खोज की, मृत कोशिकाओं की। तो उपरोक्त जो घटना है वो छोटी तथा अर्थहीन लगती है, लेकिन विज्ञान के इतिहास में यह एक बहुत ही महत्वपूर्ण घटना है कि यह जो घटना है वो छोटी लगती है, लगता है कि इसका कोई अर्थ नहीं है, कि ऐसे ही है, लेकिन जब इसकी स्टार्टिंग हुई थी, जब इसके बारे में कुछ भी पता नहीं था, तब ये घटना एक बहुत ही महत्वपूर्ण घटना थी। इस प्रकार सबसे पहले हुक ने देखा कि सजीवों में अलग-अलग एकक होते हैं और इन एककों का वर्णन के लिए जीव विज्ञान में कोशिका शब्द का उपयोग आज तक किया जाता है।
रॉबर्ट हुक ने उस टाइम ये चीज़ बताई थी और जिसका प्रयोग कोशिका शब्द का प्रयोग आज तक किया जाता है। तो कोशिका विषय में अपने और पढ़ते हैं। सबसे पहले देखो पाँच पॉइंट एक क्या है, सजीव किससे बनते, बने होते हैं। तो इससे पहले क्रियाकलाप दे रखा है कि प्याज का एक छोटा टुकड़ा ले लो, चिमटी की सहायता से हम क्या करो, प्याज की अवतल सतह की ओर, चिमटी की सहायता से हम प्याज की अवतल सतह की ओर से झिल्ली उतार सकते हैं। और इस झिल्ली को क्या करो, तुरंत पानी वाले आप वॉच ग्लास में रख लो और फिर इसे झिल्ली मुड़ने और सूखने से बच जाएगी। तो आपने कांच की एक झिल्ली, प्याज की झिल्ली उतार कर उसको वॉच ग्लास में रख लिया पानी में, ताकि वो मुड़े ना, सूखे ना, सूखने से वो बच जाए। फिर क्या करो, एक कांच की स्लाइड लो और इस पर पानी की कुछ बूंदें डाल दो। बूंदें डालने के बाद आपने जो झिल्ली उतारी थी, जिसको वॉच ग्लास में रखा था, अब उस झिल्ली को क्या करो, स्लाइड पर रखो और यह ध्यान रहे कि झिल्ली बिल्कुल सीधी हो। एक पतला पैंट बुश इस झिल्ली को स्लाइड पर रखने में आपकी सहायता करता है। अब इस पर क्या करो, एक बूंद सेफ्रामाइन की डालो तथा इसे कवर के स्लिप से ढक दो। कवर के स्लिप से ढक दो। कवर स्लिप को क्या करो, सुई की सहायता से इस प्रकार रखो जिससे कि इसमें वायु के बुलबुले न जाएं। और अपने अध्यापक की सहायता से आप प्याज की झिल्ली की अस्थायी रूप से स्लाइड बना सकते हो। अब हम इस इसे पहले कम शक्ति वाले और उसके बाद उच्च शक्ति वाले संयुक्त सूक्ष्मदर्शी से देख सकते हैं। जो सूक्ष्मदर्शी होता है इस प्रकार का, इसमें यहाँ से नेत्रिका लेंस होता है, यहाँ से इसको देखा जाता है, यहाँ पर स्लाइड रखी जाती है और नीचे से ये प्रकाश का परावर्तन जैसे ही इस पर पड़ता है तो हमें को ये स्लाइड दिखाई देती है। तो ये है आपका सूक्ष्मदर्शी। पहले तो इस नॉर्मल सूक्ष्मदर्शी से देखी स्लाइड को, फिर क्या किया, इससे भी अच्छी मतलब उच्च शक्ति की जो सूक्ष्मदर्शी है, संयुक्त सूक्ष्मदर्शी, उसकी सहायता से फिर इसको देखा और अलग अलग स्लाइड देखी और फिर उसका इस प्रकार चित्र बनाया। उसका जो चित्र बना वो क्या बना, इस प्रकार दिखाई देता है, इस प्रकार की कोशिकाएं दिखाई देती है। ये क्या है, ब्लैक ब्लैक ये केंद्रक होते हैं और ये सारी क्या है, कोशिकाएं हैं। इस प्रकार की संरचना है वो दिखाई देती है। तो ये संरचनाएं क्या है, ये जो सभी संरचनाएं हैं एक जैसी ही दिखाई दे रही है। देखो सभी मतलब इस प्रकार की, इस प्रकार बीच में ऐसे, सभी इस प्रकार की ऐसे दिखाई दे रही है और बीच में केंद्रक, सभी एक समान दिखाई दे रही है ना। तो ये सभी संरचनाएं क्या है, एक समान जैसी दिखाई देती है। तो ये सभी मिलकर क्या करती है, एक बड़ी संरचना बनाती है कि सभी एक समान संरचनाएं मिलकर जुड़ती। जैसे ईंट की बात, वही बार बार एग्जाम्पल आ रहा है कि सभी ईंटें एक जैसी होती है, पूरे घर का निर्माण करने में सारी ईंटें एक जैसी, ईंटें साइज जोड़कर एक घर का निर्माण करते हैं। तो उसी प्रकार ये सभी जो कोशिकाएं हैं वो क्या है, एक जैसी है।
और ये बिनकर एक बड़ी संरचना का निर्माण करती है प्याज की सभी कोशिकाएँ छोटी छोटी मिलती जाती है, मिलती जाती है और फिर बड़ी कोशिका का निर्माण हो जाता है प्याज का। तो इस क्रियाकलाप से हमें क्या पता चलता है कि विभिन्न आकार के प्याज में सूक्ष्मदर्शी द्वारा देखने पर एक जैसी संरचनाएँ दिखाई देती है कि सारी संरचनाएँ कैसी दिखाई देती है, एक जैसी। प्याज की झिल्ली की कोशिकाएँ क्या है, एक समान है और प्याज के आकार से इसका कोई भी संबंध नहीं है कि प्याज किस प्रकार का है, इससे उस कोशिकाओं का कोई भी संबंध नहीं है। उनका तो बस प्याज को बनाने में योगदान है, उसके आकार से मतलब ऐसा नहीं कि जैसी कोशिकाओं का आकार है वैसा ही उस आकृति का आकार होगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये छोटी छोटी संरचनाएँ जो हम देख रहे हैं, शलकंद प्याज की मूलभूत इकाई है। ये क्या है, प्याज की मूलभूत इकाई है और इन संरचनाओं को ही क्या कहते हैं, कोशिका कहते हैं। न केवल प्याज बल्कि जितने भी जीव जंतु हम अपने आसपास देखते हैं वे सभी भी कोशिकाओं से बने होते हैं। यद्यपि कुछ जीव क्या होते हैं, एक कोशिका होते हैं। कि अकेला प्याज नहीं, प्याज का उदाहरण लेकर इसने समझाने का प्रयास किया है, लेकिन अपने आसपास जितने भी जीव जंतु हैं वो सभी किससे बने होते हैं, कोशिकाओं से मिलकर बने होते हैं। लेकिन कुछ अब अपवाद हैं, कुछ जीव ऐसे हैं जो सिंगल एक कोशिका से ही बना होता है। जैसे अंडा, मुर्गी का अंडा है वो क्या है, एकल कोशिका है, कितना बड़ा है उसको अपने नग्न आंखों से देख सकते हैं, वो क्या है, एक कोशिका है। इसी तरह अन्य जीव भी, सजीव भी हैं जो क्या है, एक कोशिका होते हैं, उसमें एक ही कोशिका होती है, वो सभी प्रकार के कार्य करती है। हमारे शरीर में तो क्या है, विभिन्न प्रकार की कोशिकाएं हैं कि फीलिंग्स को कंट्रोल करने के लिए अलग कोशिकाएं हैं, खाना पकाने के लिए, पचाने के लिए अलग, हाथों कार्य करने के लिए अलग, तो सभी प्रकार की अलग अलग कोशिकाएं हैं। लेकिन कई जीव जो एक ही कोशिका से बने होते हैं उनमें क्या होता है कि वो संपूर्ण जो एक ही कोशिका उनके पूरे शरीर के कार्यों को क्या करती है, कंट्रोल में करती है। जैसे कि अमीबा, क्लेमिडोनोस, पैरामेशियम, बैक्टीरिया, ये हो सकते हैं कि इनका जो संपूर्ण जीव है एकमात्र कोशिका समय में ही संपूर्ण जीव है। इन कोशिकाओं में एक जीव, इनको एक दूसरा नाम क्या है, एक कोशिका जीव भी कहते हैं। इसके अतिरिक्त बहुकोशिकीय जीवों में अनेक कोशिकाएं होती है और सभी कार्य करने के लिए अलग कोशिकाएं होती है, लेकिन इनमें क्या होता है, एक ही कोशिका संपूर्ण कार्य करती है। तो देखो, प्रत्येक बहुकोशिक जीव एक कोशिका से ही विकसित हुआ है कि अपने बहुकोशिकीय हैं, लेकिन मिल को तो एक एक कोशिका से आगे से आगे मिलती है, मिलती तो एक एक कोशिका आगे से आगे फिर जाके ही विकसित होता है ना। तो प्रत्येक बहुकोशिकीय जीव एक कोशिका से ही विकसित हुआ है। कोशिकाएं विभाजित होती जाती है और अपनी जैसी कोशिकाएं बनाती जाती है। तो अपने इस चैप्टर के लास्ट टॉपिक है आपका विभाजन, उसके बारे में भी पढ़ेंगे कि विभाजन होती है और फिर अपनी जैसी कोशिकाएं बनाती जाती है और इस प्रकार सभी कोशिकाएं पूर्ववर्ती कोशिकाओं से उत्पन्न होती है। जिस प्रकार एक पीढ़ी से अगली पीढ़ी चलती रहती है उसी प्रकार कोशिकाएं भी विभाजित होती रहती है और आगे से आगे कोशिकाएं बनती रहती है और सभी जो कोशिकाएं हैं वो अपनी पूर्ववर्ती कोशिकाओं से ही प्राप्त होती है। इसके बाद देखो रॉबर्ट हुक के बारे में। रॉबर्ट हुक ने कोशिका का पता कब लगाया? सोलह में लगाया। कोशिका को इसने किसमें देखा? कारक की पतली स्लाइड में देखा। लेकिन इसने क्या किया था? मृत कोशिकाओं की खोज की थी। लेकिन ल्यूवेन होक ने क्या किया? सबसे पहले उन्नत सूक्ष्मदर्शी से तालाब के जल में स्वतंत्र रूप से जीवित कोशिकाओं का पता सबसे पहले किसने लगाया था? ल्यूवेन होक ने लगाया था। रॉबर्ट हुक ने मृत कोशिकाओं का पता लगाया और जीवित कोशिकाओं का पता किसने लगाया? ल्यूवेन होक ने लगाया। 1831 में कोशिका में केंद्र का पता भी लगाया। रॉबर्ट ब्राउन ने क्या किया था? केंद्र की खोज की थी 1831 में। और पुरोकंज ने अठारह में कोशिका में एक तरल जैविक पदार्थ पाया जाता है जिसे जीव द्रव्य नाम दिया। किसने खोज की? जे ई पुरोकंज ने। मृत कोशिकाओं की रॉबर्ट हुक ने, जीवित कोशिकाओं की ल्यूवेन होक ने, केंद्र की रॉबर्ट ब्राउन ने और पुरोकंज ने जीव द्रव्य की खोज की थी। और दो जीव वैज्ञानिक हुए, स्लीडन हुआ और श्वान हुआ। इन्होंने कोशिका सिद्धांत बताया था। स्लीडन व श्वान ने कोशिका का सिद्धांत बताया था। और इस सिद्धांत के अनुसार क्या था? सभी जो पौधे हैं, जंतु हैं, वो किससे बने होते हैं? कोशिकाओं से बने होते हैं और वे जीवन की मूलभूत इकाई है। कोशिका क्या है? हमारे शरीर की जीवन की मूलभूत इकाई है। और बिरचो ने कोशिका सिद्धांत को और आगे बढ़ाया और उन्होंने बताया कि सभी कोशिकाएँ पूर्ववर्ती कोशिकाओं से ही बनी होती है। ये किसने बताया? बिरचो ने बताया। 1940 में इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी की खोज के बाद कोशिका की जटिल संरचना और बहुत से अंगकों को समझना संभव हो गया। कब? 1940 के बाद। अब दोबारा से समझो, रॉबर्ट हुक ने कोशिका की खोज की, लेकिन किस कोशिका की? मृत कोशिका की। कब की? सोलह में। इसके बाद जीवित कोशिका की खोज अठारह सौ इकतीस, अठारह सौ सोलह सौ चौहत्तर में ल्यूवेन होक ने की। अठारह सौ इकतीस में रॉबर्ट ब्राउन ने केंद्र की खोज की और पुरोकुंज ने उसके जीव द्रव्य की खोज की और स्वीडन व श्वान ने कोशिका सिद्धांत दिया और उसको आगे किसने बढ़ाया? बिरचो ने बता बढ़ाया और 1940 में इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी की खोज हुई और उसके बाद ये सारे जो प्रयोग करने आसान हो गए। और भी इसके बाद क्रियाकलाप दे रखा है कोशिकाओं के आकारों के बारे में, उसकी आकृतियों के बारे में क्रियाकलाप है, ये आपका देख सकते हो, पढ़ सकते हो। तो कोशिकाओं की जो आकृति है, आकार है, उनके विशिष्ट कार्यों के अनुरूप होते हैं। सभी कोशिकाओं की आकृति अलग अलग होती है, आकार अलग अलग होता है। कुछ कोशिकाएँ हैं अपना आकार बदलती रहती है, जैसे एक कोशिकीय जीव है अमीबा, ये अपना आकार है वो क्या है, बदलता रहता है। कुछ जीवों में कोशिकाओं का आकार क्या होता है, स्थिर रहता है और प्रत्येक प्रकार की कोशिकाओं के लिए विशिष्ट होता है। उदाहरण के लिए तंत्रिका कोशिका का जो आकार है वो स्थिर रहता है, जैसा एक बार बना हुआ है एक जीव के अंदर उसका आकार वैसा ही रहता है।
प्रत्येक जीवित कोशिका में कुछ मूलभूत कार्य करने की क्षमता होती है और जो सभी सजीवों का गुण है, सभी सजीवों का गुण है यही। एक जीवित कोशिका के जो मूलभूत कार्य क्या होते हैं, हम जानते हैं कि जो बहुकोशिकीय जीवों में श्रम विभाजन होता है, जैसा कि मनुष्यों में कि बहुत सारे कार्य होते हैं। इसका अर्थ होता है कि शरीर के जो विभिन्न अंग हैं वो क्या करते हैं, विभिन्न कार्य करते हैं। जैसे शरीर में हृदय रुधिर को पंप करता है, अमाशय भोजन का पाचन करता है। इसी प्रकार एक कोशिका में भी तो श्रम विभाजन होता है, लेकिन पर ऐसा ही प्रत्येक कोशिका में कुछ विशिष्ट घटक होते हैं जिन्हें क्या कहते हैं, कोशिकांग कहते हैं। और प्रत्येक कोशिकांग एक विशिष्ट कार्य करता है। जिस प्रकार हमारे शरीर के सभी अंग अलग अलग कार्य करते हैं, उसी प्रकार एक ही कोशिका के अंदर भी केंद्रक, राइबोसोम, लाइसोसोम, माइटोकॉन्ड्रिया, गोल्जी काय, प्लास्टिड, हरित लवक, ऐसे बहुत सारे मतलब उसके अंदर कोशिका के अंदर पाए जाते हैं, जिन्हें क्या कहते हैं, कोशिकांग कहते हैं। उनके अंदर भी कार्य विभाजित होते हैं, बांटे हुए होते हैं। प्रत्येक जो कोशिकांग है वो अलग अलग कार्य करता है। तो उन सभी के बारे में भी अपने आगे पढ़ेंगे। तो ये कोशिकांग मिलकर क्या करते हैं, एक मूलभूत इकाई बनाते हैं, जिसे क्या कहते हैं, कोशिका कहते हैं। यह बड़ा रुचिकर है कि सभी कोशिकाओं में एक ही प्रकार के कोशिकांग होते हैं और इसमें कोई फर्क नहीं पड़ता कि उसके कार्य क्या हैं या किस जीव में पाई जाती है। मतलब सभी कोशिकाओं में समान कोशिकांग पाए जाते हैं, चाहे उस कोशिका का कोई भी कार्य हो, लेकिन उसके अंदर कोशिकांग सभी पाए जाएंगे। जो कार्य करना है कोश वो वाला कोशिकांग वो कार्य कर देगा, बाकी कोशिकांग वहां पे रहेंगे, ऐसा नहीं है कि पाए नहीं जाएंगे। तो कोशिका किससे बनी होती है और कोशिका का संरचनात्मक संगठन क्या है, इसके बारे में अपने अगली वीडियो में करेंगे। धन्यवाद।